मूवी शुरू होते ही हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम जेनिफर था। जेनिफर अपने ऑफिस में काम कर रही थी, लेकिन आज ऐसा दिन था कि जेनिफर अपने ऑफिस में काम करते करते लेट हो गई थी। जेनिफर अपने ऑफिस में बैठकर अकेली काम कर रही थी। उसकी अपने मंगेतर से कुछ दिनों पहले ही लड़ाई हो गई थी और उन्होंने ब्रेकअप कर लिया था। अब वो वीकेंड पर अपने मंगेतर को सरप्राइज देना चाहती थी, इसलिए वो एक मेल लिखती है, लेकिन मेल को सेंड नहीं करती और वहाँ से निकल जाती है। तभी हमें मूवी का दूसरा कैरेक्टर दिखाया जाता है जिसका नाम गाय होता है। वो भी उसी ऑफिस में था। जेनिफर और गाय संजोग से एक साथ ऑफिस में निकलते हैं और एक ही लिफ्ट में साथ में खड़े होते हैं। गाय जेनिफर को हंसाने की कोशिश करता है। वो उसे लिफ्ट में बना एक टैटू दिखाता है। तभी अचानक लिफ्ट चलना बंद हो जाती है। लिफ्ट में लाइट तो आ रही थी, लेकिन उसका कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था। उसके बाद दोनों वहाँ एक कैमरा देखते हैं, लेकिन कैमरे की दूसरी तरफ कोई भी नहीं था। मतलब अब ये दोनों यहाँ फंस चुके थे। ये दोनों अपने मोबाइल से कॉल करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इनके मोबाइल में नेटवर्क नहीं आ रहा था। तब गाय कहता है कि मैंने यहाँ न्यू ज्वाइनिंग की, मुझे यहाँ का कुछ भी नहीं पता। दरअसल ये दोनों अब यहाँ पूरे पाँच दिनों के लिए फंस गए थे, क्योंकि फ्राइडे, सैटरडे, संडे और दो दिन का हॉलीडे। अब जेनिफर कहती है ये लिफ्ट कभी-कभी आवाज़ करती थी और आज ये अटक गई। तब गाय कहता है कि हम दोनों इसके ऊपर से निकल सकते हैं, इसमें कुछ तो ऐसा होता ही होगा। तब गाय ऊपर के पैनल को खोलने की कोशिश करता है पर नहीं खोल पाता। तब वो जेनिफर को अपने कंधे पर बिठाकर उसे खोलने की कोशिश करता है, पर फिर भी नाकाम हो जाता है। अब दोनों आराम से बैठ जाते हैं। जेनिफर वहाँ मौजूद हर चीज़ को गालियाँ देने लगती है और सोचती है कि आज तो मेरी फ़्लाइट मिस हो गई। तब गाय उसे पीने के लिए पानी की बोतल देता है, पर जेनिफर मना कर देती है। तब गाय कहता है, ये देखो मेरे पास पीने के लिए या तो वाइन है या फिर पानी है, अब तुम्हें चूज़ करना है कि तुम क्या पीना चाहती हो। मेरे पास वाइन ओपनर भी है। तब जेनिफर कहती है, हाँ वो तो मेरे पास भी है, और दोनों हंसने लगते हैं। जेनिफर कहती है कि अब हमें अपनी चीज़ों को सोच समझ कर उसे यूज़ करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास बस यही कुछ चीज़ें बची हैं। देखते ही देखते उन्हें वहाँ चार घंटे हो चुके थे और अब जेनिफर को टॉयलेट आ रहा था और गाय के सामने वो शर्मा रही थी। तब गाय कहता है, तुम ये बोतल लो और उसमें टॉयलेट कर लो, मैं अपना मुंह उधर फेर लेता हूँ, ये एक नेचुरल सी चीज़ है। फिर गाय अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लेता है और जेनिफर उस बोतल में टॉयलेट कर लेती है। जेनिफर लिफ्ट में बनी ड्राइंग को पूरा करती है और गाय से कहती है कि क्या तुम्हारा कोई नहीं है कि अगर तुम घर पर देर से पहुंचो तो तुम्हें ढूंढने के लिए पुलिस कंप्लेंट करे। तब गाय कहता है कि नहीं, मेरा ऐसा कोई नहीं है, मेरी तो कोई गर्लफ्रेंड भी नहीं है। तब जेनिफर अपने फियांसे के बारे में बताती है और कहती है कि मैं उसे सरप्राइज़ देने वाली थी, इसलिए मैंने उसे आने के बारे में कुछ नहीं कहा। मतलब हम दोनों को ढूंढने वाला अब कोई नहीं है। दोनों अब वाइन की बोतल खोल चुके थे और दोनों अब बोर होने लगे थे, इसलिए दोनों एक दूसरे की ड्राइंग बनाने लगते हैं। गाय जेनिफर की काफ़ी अच्छी ड्राइंग बनाता है, पर जेनिफर उसकी काफ़ी बुरी ड्राइंग बनाती है और गाय से माफ़ी मांगती है। तब जेनिफर गाय से ड्राइंग लेकर उसका फ़ोटो क्लिक करती है और कहती है, मैं अब उसे अपनी प्रोफाइल पिक्चर पर लगाऊंगी। दोनों बैठकर खाने के बारे में बातें करते हैं, पर कुछ देर में अपना सब्जेक्ट चेंज कर लेते हैं और कुछ और टॉपिक पर बातें करने लगते हैं। तब जेनिफर कहती है कि मैं पहली बार लाइब्रेरी में अपने बॉयफ्रेंड के साथ मस्ती की थी। गाय ये सुनकर थोड़ा शर्मा रहा था, पर बाद में वो कहता है कि मेरी एक को वर्कर थी, एक बार कहीं जाते हुए मैंने उसके साथ मस्ती की थी। ये सुनकर जेनिफर थोड़ी गर्म हो जाती है और दोनों लिफ्ट में ही गपागप शुरू कर देते हैं। उसके बाद गाय कहता है कि ऐसे तो मुझे तुमसे प्यार हो जाएगा। तब जेनिफर कहती है ऐसा कुछ नहीं होगा, हम इस बात को यहीं भूल जाएंगे, मैं अपने मंगेतर से बहुत प्यार करती हूँ। ये सुनकर गाय को अच्छा नहीं लगता। गाय में अब जेनिफर के लिए फीलिंग्स जाग चुकी थी। तब गाय कहता है मुझे तो लगा था कि हम दोनों के बीच में कोई कनेक्शन है, पर अब लगता है कि एक लिफ्ट में होकर भी हम बहुत दूर हैं। तब जेनिफर कहती है कि हम तो एक दूसरे को ठीक से जानते भी नहीं हैं। गाय उसे अपने मोबाइल में कुछ फ़ोटोज़ दिखाता है, जहां हमें पता चलता है कि गाय जेनिफर का बहुत दिनों से पीछा कर रहा था। वो उसे बताता है कि मैं इस बिल्डिंग का सिक्योरिटी गार्ड हूं और मैं हर रोज़ तुम्हें यहाँ से आते जाते देखा करता था। फिर गाय जेनिफर को कहता है कि यह सब मेरा प्लान था, मैंने ही लिफ्ट को बंद किया ताकि हम दोनों एक साथ टाइम बिता सकें और तुम मुझे जान सको। उसके बाद गाय चाबी लेकर लिफ्ट को चालू कर देता है। तब जेनिफर कहती है कि इसका खामियाजा तुम्हें भुगतना पड़ेगा, मैं तुम्हारी हर हरकत का पुलिस में कंप्लेंट करूंगी। ये सुनकर गाय वापस लिफ्ट को बंद कर देता है। तब जेनिफर लिफ्ट को चालू करने के लिए दौड़ती है तो गाय उसे पकड़ लेता है। उसकी वजह से जेनिफर के पैर से लिफ्ट की चाबी टूट जाती है। मतलब अब दोनों फाइनली लिफ्ट में फंस चुके थे। ये देखकर जेनिफर को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और जेनिफर अपनी हील लेकर गाय को मारती है और गाय बेहोश हो जाता है। जब जेनिफर वापस उसे चेक करने के लिए जाती है तो गाय उसे मारकर बेहोश कर देता है। उसके बाद जेनिफर जब उठती है तब गाय कहता है कि हमारी पूरी रिलेशनशिप लिफ्ट में ही पूरी हो गई और साथ में ब्रेकअप भी हो गया, पर तुमने हमें यहाँ फंसा दिया। उसके बाद गाय गुस्से में आकर लिफ्ट पर हाथ पांव मारने लगता है और लिफ्ट की एक लाइट तोड़ देता है। गाय वो बॉक्स उठाता है जो जेनिफर अपने मंगेतर के लिए लाई थी। उसमें एक शर्ट था। गाय उस शर्ट को पहन लेता है। गाय जेनिफर के लिए भी एक गिफ्ट लाया था। जब वो उसे खोलता है तब उसमें एक लाइटर और एक कटर मिलता है। तब गाय के दिमाग में एक आइडिया आता है कि लाइट को बदलने के लिए यहाँ कोई ना कोई रास्ता तो होगा। तब गाय अपनी बोतल से लिफ्ट के साइड का पैनल खोल लेता है और जेनिफर से कहता है ऊपर चढ़ने में मेरी मदद करो। तब जेनिफर कहती है मेरा वेट कम है, मैं ऊपर चली जाती हूँ। पर गाय को लग रहा था कि वो उसे धोखा देगी, पर फिर भी गाय उसे ऊपर चढ़ाता है और जेनिफर उसे धोखा दे देती है। जेनिफर चढ़ते चढ़ते लिफ्ट के डोर तक पहुंच जाती है, पर किसी तरह से गाय भी ऊपर चढ़ जाता है और जेनिफर को नीचे खींच लेता है, जिसकी वजह से दोनों नीचे गिर जाते हैं और गाय बेहोश हो जाता है। पर जेनिफर उठ जाती है और उसे वहाँ एक फायर अलार्म मिलता है। वो कुछ कागज़ के टुकड़ों को लाइटर से जलाती है और ऐसा करने से वहाँ पानी गिरने लगता है। तब गाय को होश आता है और वो कहता है कि तुम्हारा प्लान क्या है।
तब जेनिफर गिफ्ट वाला कटर उठाती है और गाय के प्राइवेट पार्ट को काट देती है। उसके बाद जेनिफर अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करने लगती है और कहती है कि सब कुछ सच्चाई बताओ, वरना मैं तुम्हें और ज़्यादा टॉर्चर करूंगी। तब गाय कहता है, मैं अपनी पुरानी लाइफ फिर से जीना चाहता था, मैं एक सिक्योरिटी गार्ड था, इसलिए तुम मुझे कभी नहीं मिलती। मैं पहले एक अकाउंटेंट था, लेकिन एक एक्सीडेंट के बाद मेरी नौकरी छूट गई और मैं रोड पर आ गया। तभी हम देखते हैं कि बिल्डिंग में एक बंदा और उसकी गर्लफ्रेंड आते हैं, जो दरअसल गाय के दोस्त थे। तब वो आदमी सीसीटीवी चेक करता है तो उसे लिफ्ट में फंसे हुए गाय और जेनिफर नजर आते हैं। तब वो उन्हें बचाने की कोशिश करता है। वो लिफ्ट को थोड़ा सा खोल देता है पर पूरा नहीं खोल पाता। तब वो चाबी लेने के लिए जाता है। तभी गाय जेनिफर पर हमला कर देता है। जब वो आदमी वापस आता है तो गाय उससे चाबी ले लेता है और उसे अंदर बुलाता है। उसके बाद गाय उस आदमी को भी मार देता है और उसकी बॉडी को अंदर ही छोड़ देता है। अब जेनिफर नीचे आता है और अपने कपड़े पहनता है, जहां उसे एक आदमी की गर्लफ्रेंड मिलती है। गाय उसे भी मार देता है। उसके बाद गाय जेनिफर को उठाकर अपनी कार में डालता है और एक जगह ले जाकर उसे पेट्रोल से जलाने की कोशिश करता है। तभी जेनिफर उठती है और गाय को बेहोश कर देती है। जेनिफर गाय की कार लेकर वहां से जाने लगती है। तभी गाय उठ जाता है और जेनिफर देखकर गुस्सा हो जाती है और कार को गाय के ऊपर चढ़ा देती है। उसके बाद जेनिफर गाय के ऊपर पेट्रोल डालकर उसे जला देती है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर मूवी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमें comment में बताएं कि क्या जेनिफर ने सही किया। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।